Hello friends, welcome to literary love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous Irish playwright G B Shaw की एक बहुत ही फेमस प्ले के बारे में जिसका नाम है Pygmalion. इसे अर्ली 1912 में लिखा गया था और 1913 में पहली बार इसे स्टेज पर प्रेजेंट किया गया था। ये एक फाइव एक्ट प्ले है और इसकी जो सेटिंग है ये लंदन इंग्लैंड की है। फ्रेंड्स, इसका जो जॉनरा है ये एक रोमांटिक कॉमेडी है और साथ ही इसमें सोशल क्रिटिसिज्म का यूज़ हुआ है। यानी कि जो अर्ली नाइनटीन सेंचुरी की जो लंदन थी उस समय जो हायर फैमिलीज थे, जो थोड़े अपर मिडिल क्लास में आते थे, उनका रहन सहन कैसा था, किस तरह की क्लास थी, उसे बहुत ही अच्छे से यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है। साथ ही इसमें बहुत सारी थीम्स को डिस्कस किया गया है, जैसे language and speech, appearance, social class and manners और साथ ही फेमिनिटी एंड जेंडर रोल्स। लेकिन इन सभी थीम्स को सही तरीके से समझने के लिए पहले हमें इस कहानी को समझना होगा। फ्रेंड्स, जी बी शॉ जो थे वो एक आयरिश प्लेराइट, क्रिटिक, पॉलिमिसिस्ट और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे। उनका जन्म हुआ था 26 जुलाई 1856 में और उनकी डेथ हुई थी 2 नवंबर 1950 में। साथ ही उन्हें नोबेल प्राइज़ और ऑस्कर दोनों ही अवार्ड्स दिए गए थे और ऑस्कर इन्हीं इसी प्ले पर बनी जो फिल्म थी उसके लिए मिला था। उनकी फेमस वर्क्स में Man and Superman, Pygmalion, Saint Joan ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस प्ले को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, इस स्टोरी की स्टार्ट होती है एक स्टॉर्मी नाइट से, जहां कॉन्वेंट गार्डन लंदन में कुछ लोग बारिश से बचने के लिए छिपे हुए हैं। इन लोगों के ग्रुप में एक फैमिली है एर्नसफोर्ड हिल की, जहां उनकी माँ मिसेस एर्नसफोर्ड हिल और उसके दो बच्चे यानी बेटी क्लारा और बेटा फ्रेडी, ये तीनों बारिश से बचने के लिए छुपे हुए हैं। तो ये माँ बेटी क्या करती हैं, ये फ्रेडी को बोलती हैं कि जाओ तुम एक टैक्सी लेके आओ। फ्रेडी जाता है, बहुत ढूंढता है टैक्सी, मगर उसे टैक्सी नहीं मिलती, तो वो लौट के वापस अपनी माँ के पास आ जाता है और कहता है कि मुझे टैक्सी नहीं मिली। लेकिन उसकी माँ और उसकी बहन उससे बहुत गुस्सा होती हैं और उसे वापस से कहती हैं कि जाओ फिर से ढूंढो, हमें टैक्सी चाहिए, टैक्सी के बिना हम घर कैसे जाएंगे। अब फ्रेडी जो है वो फिर से टैक्सी ढूंढने चला जाता है। वहाँ जिस पोर्टिको के नीचे ये दोनों माँ बेटी बारिश से बचने के लिए खड़े थे, वहाँ पर एक गरीब फ्लावर गर्ल है, यानी ऐसी लड़की जो फूल बेचती है, और इसका नाम है एलिजा डूलिटल। ये फूल बेच रही है और ये फूल किसे बेच रही है तो एक जेंटलमैन है वहाँ जो उससे फूल खरीद रहा है और उसका नाम है कर्नल पिकरिंग।
अब यहाँ पर जो एलिज़ा है वो फूल बेच ही रही होती है कर्नल पिकरिंग को कि एक आदमी आके उसे कहता है कि दूर एक आदमी खड़ा है और वो तुम्हें नोटिस कर रहा है और तुम्हारे बारे में बहुत सारी चीज़ों का नोट्स बना रहा है। ये सुनकर एलिज़ा जो है वो बहुत परेशान हो जाती है और सोचने लगती है कि कहीं वो कोई पुलिस वाला तो नहीं है जो उसे यहाँ पर फूल बेचने से रोकेगा, कहीं उसे अरेस्ट ना कर ले कि ये गलत है, कोई क्राइम है, ये सोचकर। मगर वो आदमी कौन है तो उसका नाम है हेनरी हिगिंस। ये हमें प्ले में थोड़ी आगे जाके पता चलता है। उसका नाम है हेनरी हिगिंस और वो एक बहुत ही समझदार इंसान है। वो लोगों के पास जाता है और उनके बोलने के तरीके से ये बता देता है कि वो कहाँ से बिलोंग करते हैं। ये इस माँ बेटी जो है, मिसेस एनिसफोर्ड हिल और उनकी बेटी क्लारा, इनके पास भी जाता है और कहता है कि आपके बोलने के तरीके से मैं बता सकता हूँ कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं। मगर ये दोनों माँ बेटी इस पर गुस्सा जाती हैं कि हमने तुमसे थोड़ी पूछा है और एक टैक्सी रोककर उसमें बैठकर चली जाती हैं। अब ये जो कर्नल पिकरिंग है उसे हिगिंस की बातें सुनकर बड़ा मज़ा आता है और ऐसा इसलिए क्योंकि ये दोनों ही जो हैं ये लैंग्वेज के एक तरह से कहें तो महारथी हैं, इन्हें लैंग्वेज पर बड़ा कमांड है। पिकरिंग जो है वो हिगिंस से पूछता है कि आखिर तुम कैसे बता सकते हो, किसी की भाषा सुनकर ये कैसे बता सकते हो कि वो कहाँ से बिलोंग करता है। तो हिगिंस बताता है कि I am a professor of phonetics, यानी मैं फोनेटिक्स का प्रोफेसर हूँ, मैं लोगों की आवाज़ उनके बोलने के टोन से समझ जाता हूँ कि वो कैसी सोसाइटी से बिलोंग करते हैं, कौन से देश से हैं। और पिकरिंग ये सुनकर बड़ा खुश होता है क्योंकि वो भी अभी-अभी इंडिया से आया है और इंडिया के जो डायलेक्ट्स थे उस पर रिसर्च कर रहा था वो। तो दोनों ही एक तरह से लैंग्वेज के महारथी थे। हिगिंस जो है वो पिकरिंग से बोस्ट करता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा समझदार हूँ, लैंग्वेज पर बड़ा कंट्रोल रखता हूँ, इतना ज़्यादा कि ये जो फूल बेचने वाली है मैं इसे ट्रेन कर सकता हूँ, इतना ज़्यादा कि ये एक डचेस के लिए पास हो जाए, यानी इस तरह से इसे लैंग्वेज सिखा सकता हूँ, उसकी बोली को सुधार सकता हूँ कि लोग इसे एक डचेस मान लेंगे। अब ये बात सुनकर एलिज़ा जो है वो वैसे तो इन्हें कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाती है, लेकिन बड़ी खुश हो जाती है ये सोचकर कि अगर उसकी लैंग्वेज थोड़ी सुधर जाएगी तो उसे यूँ फूल बेचने के लिए रोड पर नहीं घूमना पड़ेगा, वो एक फ्लावर शॉप में काम कर सकती है अगर उसकी लैंग्वेज थोड़ी बेहतर हो। अब यहाँ पर ये सब बातें हो ही रही हैं कि फ्रेडी आ जाता है एक टैक्सी लेके अपनी माँ और अपनी बहन के लिए, लेकिन वो सभी तो कब का जा चुकी हैं। तो एलिज़ा क्या करती है, वो उस टैक्सी में बैठती है और वहाँ से चली जाती है। अब नेक्स्ट सीन जो है वो हिगिंस के घर का है। वहाँ हिगिंस जो है पिकरिंग को अपनी इंस्ट्रूमेंट्स दिखा रहा है। जो भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसके पास जिससे वो स्पीकिंग के बारे में रिसर्च करता है, वो सभी उसे दिखा ही रहा होता है कि जो उसकी हाउस कीपर है मिसेस पियर्स, वो उसे आकर बताती हैं कि एक लड़की तुमसे मिलने आई है और वो लड़की कौन है तो वही एलिज़ा डूलिटल। अब एलिज़ा जो है वो आके हिगिंस से कहती है कि मैं चाहती हूँ कि आप मेरी बोली को सुधारें, मुझे सिखाएं कि सही तरीके से कैसे बोला जाता है और इसके बदले में मैं आपको फ़ीस दे दूँगी, आपको एक शिलिंग दे दूँगी। तो हिगिंस जो है वो उसका मजाक उड़ाता है कि क्या तुम मेरा समय बर्बाद करने आ गई हो, मुझे क्या कोई काम नहीं है। तो एलिज़ा उससे कहती है कि कल तो बड़ा आप बोस्ट कर रहे थे कि आप मुझे डचेस बना सकते हैं और अभी आप मुझे थोड़ी सी भी सिखाने को रेडी नहीं हैं, तो क्या आप झूठ बोल रहे थे। अब ये बातें जो हैं ये हिगिंस के दिल पे लगती हैं और वो मान जाता है एलिज़ा को सिखाने के लिए। साथ ही पिकरिंग जो है, कर्नल पिकरिंग, वो हिगिंस से एक बेट लगाता है कि जो भी एलिज़ा को सिखाने में पैसे खर्च होंगे वो मैं तुम्हें दूंगा, लेकिन तुम इसे एक बहुत ही सुंदर लड़की बनाओ, एक काबिल लड़की बनाओ और इसकी बोली को ठीक करो। बिल्कुल लगना चाहिए कि ये एक हाई सोसाइटी की है, एरिस्टोक्रेट फैमिली से बिलोंग करती है। हिगिंस जो है वो एलिज़ा को मिसेस पियर्स के साथ भेज देता है, बोलता है कि इसके गंदे कपड़े बदलो, इसे अच्छे साफ कपड़े दो, नहलाओ सुन, और साथ ही इसे अपनी बेटी की तरह ट्रीट करो। अब से ये हमारे साथ रहेगी और मैं इसे अच्छी हैबिट सिखाऊंगा। अब मिसेस पियर्स जो हैं वो एलिज़ा को लेके जाती ही हैं कि तभी वहाँ पर अल्फ्रेड डूलिटल आ जाते हैं। अब ये अल्फ्रेड डूलिटल जो हैं ये एलिज़ा के फादर हैं, मगर इस अल्फ्रेड को अपनी बेटी की कोई परवाह नहीं है। बहुत ही ड्रंकर्ड आदमी है, सिर्फ शराब पीने में इंटरेस्ट लगता है उसे, और इसलिए एलिज़ा को भी अपने पिता की कोई फिक्र नहीं है। वो हिगिंस के घर आता है और हिगिंस से झगड़ा करता है कि मेरी बेटी कहाँ है, मुझे पता चला है कि मेरी बेटी तुम्हारे पास आई है। तो हिगिंस बताता है कि हाँ तुम्हारी बेटी मेरे पास है, ठीक है उसे ले जाना है तो ले जाओ। लेकिन अल्फ्रेड कहता है कि मुझे मेरी बेटी नहीं चाहिए, आप एक काम कीजिए, उसके बदले में मुझे पाँच डॉलर्स दे दीजिए, मैं उसी से खुश हूँ, आप मेरी बेटी को रख लीजिए। अब ये सुन के वैसे तो हिगिंस को बड़ा शौक लगता है, लेकिन वो उसे पाँच डॉलर्स दे देता है और साथ ही अल्फ्रेड को ऑफ़र करता है कि तुम्हारी बेटी के साथ साथ मैं तुम्हारी भी जो ये टोन है इसे सुधार सकता हूँ, तुम्हें भी अच्छा बोलना सिखा सकता हूँ। लेकिन अल्फ्रेड को ये बात पसंद नहीं आती है। वो कहता है कि नहीं नहीं, मुझे छोड़ दीजिए, मुझे ये नहीं सीखना है, आप मेरी बेटी को ही सिखाइए, उसी पर अपने रिसर्च करिए। और ये कहकर वो वहाँ से जाने लगता है। रास्ते में उसे एलिज़ा दिख जाती है, एक बहुत ही अच्छी ड्रेस पहने हुए रहती है वो, लेकिन अल्फ्रेड जो है वो अपनी बेटी को पहचान भी नहीं पाता है और सॉरी मिस कह के वहाँ से आगे बढ़ जाता है।
अब ये हिगिंस जो है ये एलिज़ा को ट्रेन करने लगता है और कुछ दिन ट्रेनिंग देने के बाद हिगिंस अपनी माँ के पास जाता है, उसके घर जाता है और अपनी माँ को बताता है कि एक लड़की है एलिज़ा डूलिटल जो पहले एक फ्लावर गर्ल थी, मैं उस पर रिसर्च कर रहा हूँ और उसे एक डचेस बनाने की तरह, एक डचेस की जितनी भी हैबिट्स होती हैं, जो क्वालिटीज़ होती हैं, वो उसमें डालने की कोशिश कर रहा हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि आप उसका एक छोटा टेस्ट लें। अब ये जो मिसेस हिगिंस है ये बड़ा नाराज़ होती हैं क्योंकि आज के दिन उसके घर पे कुछ मेहमान आने वाले थे और ये मेहमान कौन थे तो वही एनिसफर्ड हिल्स, मिसेस एनिसफर्ड हिल और उनकी बेटी और बेटे क्लारा और फ्रेडी, यही इनके घर पर आने वाले थे। हिगिंस जो है वो बड़ा खुश होता है, बोलता है ये तो और भी अच्छी बात है, आपके मेहमानों के सामने एलिज़ा का एक टेस्ट हो जाएगा कि क्या वो अब एक डचेस के लायक बनी है या नहीं बनी है। मिसेस हिगिंस मान जाती हैं। अब जब ये एनिसफर्ड हिल्स आते हैं तो मिसेस हिगिंस उनसे बात कर ही रही होती है कि हिगिंस जो है वो एलिज़ा को बीच में भेज देता है और एलिज़ा जो है वो बहुत ही ब्यूटीफुली उनसे बात करती है, लेकिन जो उसका ओरिजिनल टोन है, जो उसके अंदर एक फ्लावर गर्ल वाला टोन है, वो रहे रहे बाहर आ जाता है। और ये जो एनिसफर्ड हिल्स हैं, स्पेशली जो फ्रेडी है, वो बड़ा नोटिस करता है इस चीज़ को, लेकिन फिर भी जो फ्रेडी है वो एलिज़ा की तरफ अट्रैक्टेड होता है। और यहाँ पर हिगिंस जो है वो जब एलिज़ा से कहता है कि ठीक है अब चलो हमें चलना चाहिए, तो फ्रेडी उससे पूछता है कि क्या आप ये पार्क के पास वॉक पे चलेंगी। और यहाँ पर एक बहुत ही फेमस लाइन है जो एलिज़ा कहती है, बहुत ही फेमस है, इस प्ले का सबसे फेमस लाइन माना जाता है, वॉक नॉट ब्लडी लाइकली। और ये बहुत ही फेमस बात इसलिए है इस वर्ड के यूज़ से, ब्लडी, क्योंकि इस वर्ड के थ्रू Pygmalion जो प्ले थी वो बहुत ज़्यादा फेमस हो गई थी उस समय में। उस समय में इस तरह की वर्ड्स स्पेशली एक वुमेन का बोलना सही नहीं माना जाता था, इसलिए अब यहाँ पर एलिज़ा फ्रेडी को मना करके हिगिंस के साथ चली जाती है। हिगिंस जो है उससे कहता है कि तुमने अभी भी सही तरीके से नहीं सीखा है, तुम्हें और भी ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तब तक मिसेस हिगिंस भी आती हैं वहाँ हिगिंस के पास और उससे कहती हैं कि ये तुम क्या कर रहे हो, तुम उस फ्लावर गर्ल को इतनी एरिस्टोक्रेटिक क्वालिटीज़ दे रहे हो, उसे अच्छा बोलना सिखा रहे हो, लेकिन जब ये सब कुछ हो जाएगा, जब वो ये सब सीख लेगी, तब वो क्या करेगी? क्या वो वापस से फूल बेचने चली जाएगी? तुम्हें लगता है कि इतनी क्वालिटीज़ के बाद वो फूल बेच पाएगी? तो पिकरिंग और हिगिंस दोनों ही उसका मजाक उड़ाते हैं, बोलते हैं कि तब का तब देखा जाएगा, और ये कहकर वहाँ से चले जाते हैं। और मिसेस हिगिंस जो है वो पीछे से बोलती है मेन मेन मेन, यानी आदमी आदमी ही रहेगा, उसे औरत के बारे में सही से कुछ भी कभी समझ में नहीं आता है।
कुछ दिनों की ट्रेनिंग के बाद हिगिंस, पिकरिंग और एलिज़ा ये एक बॉल में जाते हैं, जहाँ एलिज़ा को सभी एक बहुत ही वेल क्लास लेडी मान लेते हैं। जब ये घर लौटते हैं तो पिकरिंग हिगिंस से कहता है कि ठीक है भाई, तुम बेट जीत गए, मैं मानता हूँ क्योंकि अब एलिज़ा जो है कोई भी नहीं कहेगा कि ये कोई फ्लावर गर्ल है, सब इसे एक डचेस मानेंगे, एक हाई सोसाइटी की लेडी मानेंगे। और हिगिंस जो है वो बड़ा खुश होता है, दिखाता नहीं है लेकिन अंदर ही अंदर बड़ा खुश होता है कि ये तो बहुत आसान था, मैंने तो पहले ही कहा था कि मैं ऐसा कर सकता हूँ। लेकिन इस तरह से बात करने पर वो ज़रा भी ये नहीं सोचता है कि जो एलिज़ा की फीलिंग्स हैं वो कितनी हर्ट हो रही है इस तरह से सुनकर कि उन्होंने उसके ऊपर एक बेट लगाया और वो बहुत आसान है। बहुत दुख होता है एलिज़ा को इस बात से। अब हिगिंस जो है वो सोने जा रहा होता है और सोने से पहले वो अपनी स्लिपर्स ढूंढ रहा होता है कि उसकी स्लिपर्स कहाँ हैं, वो पहनेगा उसे। तो एलिज़ा क्या करती है, गुस्से में वो स्लिपर्स उठा करके उसके मुंह पे फेंक के मारती है, चप्पल जो है उसके मुंह पे फेंक के मारती है। अब हिगिंस जो है वो शॉक्ड हो गया कि आखिर तुमने ऐसा क्यों किया। तो एलिज़ा बोलती है कि अब मैं क्या करूं, तुमने जो मुझे ये सारी क्वालिटीज़ दी हैं इसका मैं अब क्या करूं, तुम्हारा बेड तो ख़त्म हो गया, तुम्हें तो अब मेरी ज़रूरत भी नहीं है, अब मैं क्या करूं। तो हिगिंस उससे कहता है कि एक काम करो, तुम शादी कर लो। लेकिन एलिज़ा और ज़्यादा भड़क जाती है इस बात पे कि मैं कोई प्रॉस्टिट्यूट थोड़ी ना हूँ कि किसी से भी जाके शादी कर लूँ। अब हिगिंस जो है वो और उल्टा एलिज़ा को सुनाने लगता है कि मैंने तुम पर इतनी मेहनत की, इतने अच्छा तुम्हें बनाया और तुम ऐसे मुझसे बात कर रही हो, मुझ पे चप्पलें फेंक रही हो, किस तरह का तुम्हारा ये बिहेवियर है, मुझे लगा था तुम बदल गई हो मगर नहीं, तुम तो बिल्कुल वैसी ही हो। और इस तरह गुस्से में बड़बड़ाता हुआ वो वहाँ से चला जाता है। अगली सुबह जब हिगिंस उठता है तो वो देखता है कि एलिज़ा जो है वो कहीं भी नहीं है और वो परेशान हो जाता है और अपनी माँ के पास जाता है कि माँ पुलिस को फ़ोन करो, एलिज़ा कहीं चली गई है। और उसकी माँ उसका मजाक उड़ाती है कि वो एक लड़की है, कोई अम्ब्रेला थोड़ी है ना कि जो खो गया है और उसके लिए मैं मिसिंग कंप्लेन लिखाऊं, लड़की है कहीं भी जा सकती है। अब इस तरह की बातें चल ही रही होती हैं कि उसी समय अल्फ्रेड डूलिटल आ जाते हैं। अब ये जो है ये हिगिंस से अलग परेशान है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब पिछली बार अल्फ्रेड ने हिगिंस को मना कर दिया था कि मुझे अपनी भाषा नहीं सुधारनी, अपनी टोन को नहीं सुधारना, तो हिगिंस ने उसे most original moralist in England कह दिया था। और ये बातें सुनकर American founding moral reform societies ने उसे एक पेंशन दे दिया था थ्री थाउजेंड पाउंड का हर ईयर, ये सोचकर कि एक बहुत ही अच्छा इंसान है।
यहाँ पर अल्फ्रेड जो है वो हिगिंस से कंप्लेन करता है कि पहले मैं गरीब था, कम से कम सुकून की ज़िंदगी तो जी रहा था, अब तुम्हारी वजह से मुझे ये थ्री थाउजेंड जो है हर साल मिलने लगे हैं और सभी लोग जितने भी मेरे जान पहचान के हैं वो मुझसे पैसे मांगने आना शुरू कर दिए हैं। साथ ही अब मेरी जो लेवल है सोसाइटी में, मैं ना ही एक पुअर इंसान में गिना जाता हूँ, ना ही बहुत ज़्यादा हाई एरिस्टोक्रेटिक क्लास में आता हूँ, किसी भी क्लास में मैं फिट नहीं बैठता हूँ। तो तुमने तो मेरी ज़िंदगी में और भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट कर दिए हैं। और साथ ही वो बताता है कि आज मेरी शादी है, मैं अपनी बेटी को ले जाने आया हूँ अपनी शादी में। उसे पता नहीं है कि एलिज़ा जो है वो मिसिंग है। हिगिंस ये बात उसे बताने ही वाला रहता है कि एलिज़ा जो है वो मिसिंग है, कि तभी मिसेस हिगिंस कहती हैं कि एलिज़ा कहीं नहीं गई, वो यहीं है, ऊपर है एक कमरे में, तुमसे गुस्सा थी इसलिए वो मेरे पास आ गई। हिगिंस ये सोचकर बहुत ही ज़्यादा खुश होता है कि चलो कम से कम एलिज़ा कहीं भागी तो नहीं, मेरी मेहनत कहीं चली तो नहीं गई। एलिज़ा जो है वो नीचे आती है ऊपर के उस कमरे से और सबसे पहले कर्नल पिकरिंग के पास जाती है और उसे थैंक यू कहती है। थैंक यू इसलिए कहती है कि इस पूरी बेट में ये जो ट्रेनिंग हुई थी एलिज़ा की, उसमें कर्नल पिकरिंग ने उससे बहुत ही अच्छे तरीके से बात की थी और उसका ख्याल रखा था, बिल्कुल एक लेडी की तरह। जबकि हिगिंस जो था वो उसे एक ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करता था, बस सिखाते रहता था कि ऐसे करो ऐसे मत करो, ए, वो एक ह्यूमन है, उसकी फीलिंग्स हैं। इस बात पर हिगिंस ने कभी ध्यान ही नहीं दिया था, इसलिए वो हिगिंस से नाराज़ थी, लेकिन कर्नल पिकरिंग से उसने बहुत ही अच्छी तरीके से बात की। अब यहाँ पर जो एलिज़ा है वो अपने फादर को कहती है कि ठीक है पापा, आपकी शादी है, मैं आपकी शादी में ज़रूर आऊँगी। और जो कर्नल पिकरिंग और मिसेस हिगिंस हैं, ये दोनों भी रेडी हो जाते हैं कि हम भी एलिज़ा के साथ जाएंगे। और हिगिंस जो है वो एलिज़ा से कहता है कि ठीक है जाओ, तुम शादी में जा रही हो तो, लेकिन जब शादी से लौटने लगोगी यहाँ वापस तो ये ये काम मेरा करते हुए आना, उसे कुछ काम बताता है। और एलिज़ा जो है वो और भी ज़्यादा गुस्से में आ जाती है, कहती है कि आप अपना काम खुद करिए, आपको मेरी कोई ज़रूरत नहीं है, कल ही आपने कहा था कि मैं आपके साथ रहने के भी लायक नहीं हूँ गुस्से में आके, तो अब मुझे आपके साथ नहीं रहना है, जाती हूँ मैं फ्रेडी से ही शादी कर लूँगी। जो सुन करके जो हिगिंस है वो और भी ज़्यादा भड़क उठता है कि मैंने तुम्हें इतनी अच्छी तरह से ट्रेन किया, तुम्हारी शादी तो अब किसी किंग से होनी चाहिए, तुम क्या उस फ्रेडी से शादी करोगी। लेकिन वो उसकी बात नहीं सुनती है, गुस्से में चली जाती है वहाँ से। और हिगिंस जो है वो अकेला वहाँ उस कमरे में बड़बड़ाता रह जाता है कि ठीक है वो जा रही है, मुझे पता है वो वापस आएगी। उसके मन में अभी भी ये विश्वास है कि एलिज़ा वापस उसके पास लौट के आएगी, लेकिन उसके मन में उसके लिए अभी भी कोई फीलिंग्स नहीं है। अभी भी वो एलिज़ा को अपना एक ऑब्जेक्ट समझता है, एक रिसर्च समझता है जो उसने लिखा है। यहाँ पर फ्रेंड्स ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है।
और बहुत ही ऑकवर्ड तरीके से ख़त्म होती है, क्योंकि हमें पता नहीं चलता कि एलिज़ा का क्या हुआ या हिगिंस का क्या हुआ, क्या दोनों के बीच की प्रॉब्लम्स जो है वो सॉल्व हुई या नहीं। लेकिन फ्रेंड्स, इसी कारण ये प्ले इतना ज़्यादा पॉपुलर भी है। फ्रेंड्स, अब एक लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि आखिर इस प्ले का टाइटल Pygmalion क्यों रखा गया है? तो मैं आपको बता दूं कि शॉ ने अपने इस प्ले की टाइटल ली है ancient Greek legend of Pygmalion and Galatea से। अब ये क्या है? तो एक ग्रीक लेजेंड है जहाँ Pygmalion एक बहुत ही फेमस स्कल्पचर था और उसे कोई भी वुमेन जो है वो अच्छी नहीं लगती थी। उसका मानना था कि औरतों में कोई अच्छाई है ही नहीं और उसने डिसाइड कर लिया था कि वो पूरी ज़िंदगी अनमैरिड रहेगा। मगर उसने एक स्टैच्यू बनाई और वो स्टैच्यू इतनी ब्यूटीफुल थी, उसने एक वुमेन की स्टैच्यू बनाई थी, इतनी ब्यूटीफुल बनी वो स्टैच्यू कि उसे उस स्टैच्यू से ही प्यार हो गया। और उसने एक फेस्टिवल में गॉडेस ऑफ लव एफ्रोडाइट से एक विश मांगी, प्रे किया कि उसकी उस जो स्कल्पचर है उसमें वो गॉडेस जान दे दे, और उसी के साथ वो जो मूर्ति थी उसमें जान आ गई और बाद में उसने उसी स्टैच्यू से शादी कर लिया और उस स्टैच्यू का नाम था गैलेटिया। तो यहाँ पर हिगिंस को भी एक तरह से देखा जाए तो Pygmalion से यहाँ पर कंपेयर किया गया है। फ़र्क बस इतना है कि Pygmalion को अपने स्कल्पचर से, अपने पीस ऑफ आर्ट से प्यार हो गया था, मगर हिगिंस जो है उसे अपने पीस ऑफ आर्ट एलिज़ा से प्यार नहीं हुआ था, बल्कि एंड तक वो उसे as a research object, as a work of art ही देखता रह गया। तो फ्रेंड्स, ये थी जी बी शॉ की प्ले Pygmalion.